हलो दोस्तो मेरा नाम है संदीप और चानल का नाम है टेकवानी और लेके आया हूँ एक फ्रेश एपिसोड आज रियल मी 3 प्रो के बारे में और अगर आप यह कह रहे है संदी भाई जब सब लोगों ने खिचडी बना दी है जब सब लोगों ने इसके स्पेसिफिक के बारे में बता दिया है लाँच डेट के बारे में बता दिया तो आप क्या नया लेके आ रहे हो तो मेरे भाई मैं रूमर्ट नहीं लेके आ रहा हू नहीं हो सकता है ये होगा या वो होगा आज की इस एपिसोड में आपको बताने वाला हूँ almost confirmed specification launch date आपको पताईए कि 22 April को जो है phone launch होने वाला है लेकिन specification अभी तक किसी ने confirm नहीं बताई है तो इस वीडियो को बिल्कुल end तक देखीगा मैं आपको बताने वाला हूँ सभी specification price के साथ launch date 22 April पताईए है और 22 April को एक और phone launch होगा Realme series के अंदर वो होगा कौन सा इस वीडियो के end तक बताऊँगा और एक अफ़ते तक वीडियो क्यों नहीं डाल पाया था वो भी आपको बताने वाला हूँ तो बिलकुल लास तक वीडियो देखेगा तो सबसे पहले specification की बात करते हैं तो इसके अंदर आपको मिलने वाला है 6.4 inches का Full HD Plus का display जो लोग ऐसा सोच रहे थे कि इसके अंदर आपको Super AMOLED या AMOLED डिस्पले मिलने वाला है या फिर In-Display Fingerprint मिलने वाला है जो की काफी अच्छी होगी, काफी सुन्दर होगी अगर आपने काफी सारी भी OPPO या विवो के जो फोन देखे उसके तरह देखने को मिलने वाली है Dual Tone ये होगा, दो कलर देखने को मिलने वाला है अगर बात कर लेते हैं प्रोसेसर के वारे में तो इससंदर आपको मिलने वाला है Qualcomm Snapdragon 710 का प्रोसेसर जो की 2.2 GHz की फिक्वेंसी पे चलेगा अच्छी बात ये है कि Realme ने इसको अंडरकलॉक नहीं किया है ये बिल्कुल अपनी पूरी परफॉर्मेंस पो चलने वाला है जो लोग ये बात करते है कि 675 जो हो बेटर है 710 से तो कुछ चीजों के अंदर बेटर भी हो सकता है कुछ चीजों के अंदर 710 भी बेटर हो सकता है जैसे बात करता हूँ गर GPU की तो इससंदर आपको Adreno का 616 का GPU देखने को मिलने वाला है जबकि 675 के अंदर आपको 612 का GPU आपको देखने हो मिलता है वहीं आपको 675 जो है 11 nanometer की technology बिना हुआ प्रसेसर है जबकि जो 710 है वो 10 nanometer की technology बिना हुआ प्रसेसर है अगर क्रेयों की अगर मैं बात करता हूँ frequency की तो वहाँ पर जो cores है वो definitely 675 के अंदर अच्छी performance दे जाते है लेकिन काफी neck to neck performance है और अगर बात करते हैं fortnite game की तो definitely वो realme 3 pro के अंदर चलने वाली है तो अगर आप PUBG का मज़ा ले रहे थे fortnite का मज़ा भी लेना चाहते हैं तो realme 3 pro is the choice for you definitely वहाँ पर ये edge लेकर चला जाता है बात कर लेते हैं अब camera के बारे में तो camera के अंदर सबसे अच्छी बात जो है इसके आपको one plus 6T का जो camera sensor देखने को मिलने वाला है जो कि काफी flagship level का sensor है ये 48 megapixel वाली race में नहीं है realme 3 वाले realme 3 pro वाले इसके अंदर आपको 16 megapixel प्लस 8 megapixel का rear camera देखने को मिल जाएगा जो कि definitely बहुत अच्छी performance देने वाला है बिको सका sensor बहुत अच्छा है और front के अगर बात करते हैं तो इसके अंदर आपको जो U series है realme की तो 25 megapixel का आपको sensor जो है मिलने वाला है याने की 25 megapixel की selfie आपको मिल सकती है जो कि definitely Redmi Note 7 Pro से अच्छी होने वाली है तो camera comparison तो जैसी for launch होगा definitely हम करने वाले हैं बट selfie के अंदर अभी realme 3 pro जो है वो आगे जाता बहुत दिख रहा है बात कर लेते हैं बैटरी की चार्ज हो जाएगा 4000 mAh की बैटरी का होना साथ में Wook 3.0 का support होना definitely edge देता है competitors के मकाबले लेकिन जो चीज आपको थोड़ी अखर सकती है वो ये की Type-C का support आपको देखने को नहीं मिलेगा इसके दर आपको USB 2.0 का support ही देखने को मिलने वाला है तो जो लोग ये expect कर रहे थे किसने आपको Type-C जो है वो charger देखने को मिलने वाला है या Type-C port आपको देखने को मिलने वाला है ऐसा नहीं है इसने आपको 2.0 का support देखने को मिलेगा और साथ ही आपको देखने को मिलने वाला है ColorOS 6 का version इरेल में वालों ने बोला कि काफी optimize किया गया है अपकी वारी जो है operating system को तो definitely हम भी देखें कितना optimize को किया गया है android pi का support आपको out of the box देखने को मिल जाएगा बात कर रहे तो इसकी pricing के बारे में तो जो 4GB RAM और 64GB वाली storage का variant है वो आपको 12,999 रुपे का मिल सकता है जो की काफी कमाल धमाल price होगा definitely क्योंकि Redmi Note 7 Pro जो है वो 13,999 रुपे के अंदर मिलता है इसी range के अंदर बाकि दो variant आपको और दे Android 7 Pro के मकाबले 22 April को यह phone जो है launch हो रहा है साथ में launch हो सकता है U series का एक और phone आचा वीडियो खतम होने से पहले मैं आपको बता दूँ कि मैं एक हफते कहां पर था दोस्तों मेरे गले में बहुत ही जादा जोर की दर्द था और मतले इतना था कि मैं बोल भी नहीं पा रहा था और मुझे ऐसा लग रहा था कि अगर शायद मुझे fever होता या मुझे cold होता तो definitely वीडियो बना लेता लेकिन गले से मैं बहुत बहुत रहा रहा था और जब मैं डॉक्टर के पास इलाज कराने के लिए अपना treatment के लिए तो मैंने देखा कि line में लगा के लोग खड़े वीडियो को और आपसे बिल्कुल डेली वीडियो में बनाने वाला हूँ सब्सक्राइब कर देना या इसी तरीकी की वीडियो देखने के लिए मैं मिलता हूँ आपसे और अगर 675-710 का comparison आपको देखना है तो नीचे comment में ज़रूर बताएगा एकदम detail में आपको comparison करके मैं